My seat in NEET channel YouTube पे आप सर्च करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। Seat in NEET channel.
Hello guys, तो आज के इस वीडियो में हम लोग twelfth NCERT biology, twelfth NCERT biology के फर्स्ट चैप्टर के very most important question discuss करेंगे और ये सभी क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं एंट्रेंस एग्जाम में। तो रिपीट होने वाले ये सभी क्वेश्चन हैं और क्वेश्चन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग लास्ट तक ज़रूर वीडियो देखिएगा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए ये फर्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं। शुक्राणुओं के निर्माण में कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता है? तो ये कह रहा है कि 124 124 शुक्राणुओं, अगर शुक्राणु स्पर्म में बनाना है तो अर्धसूत्री कितनी मियोसिस की आवश्यकता होगी। तो ये क्वेश्चन एकदम सिंपल है, एन बाई फोर कर देंगे, एन बाई फोर तो मियोसिस का संख्या निकल जाएगा। अब एन क्या है, एन वन टू फोर दिया गया है, तो ये देखिए one two four upon four, चार तिया बारह हो गया, फिर फोर चार इक्कीम चार तो थर्टी वन आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। कौन सा option, B option. Next question number, केचुआ प्राणी है। अब केचुआ क्या होता है, जो E A R T H earth W O R M earthworm जो होता है केचुआ होता है। एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि किसान का मित्र किसे कहा जाता है, तो केचुआ का कहा जाता है अर्थवार्म को। तो केचुआ प्राणी क्या होता है, ये क्या एकलिंगी होता है, द्विलिंगी, अलिंगी या नपुंसक होता है? तो द्विलिंगी होता है, हर्माफ्रोडाइट होता है, H E R M A hermaphrodite, hermaphrodite कहते हैं इसी को। तो हर्माफ्रोडाइट होता है जिसमें मेल और फीमेल दोनों एक ही में होता है। तो वो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्या करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन द्विलिंगी। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। इनमें कौन सा भाग आगुणित है, तो अब ये बताना है कौन सा भाग आगुणित है, अंडाशय, परागकोश, पराग या युग्मनज। तो ये देखिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, इसमें आगुणित भाग होता है पराग, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें किसे बंगाल का आतंक कहा जाता, कहा गया है? इनमें से किसे बंगाल का आतंक, इतना वर्ड आपको एकदम अच्छे से आना चाहिए। बंगाल का आतंक किसको कहा जाता है, ब्रायोफिलम को, जलकुंभी को, अगेव या केला। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्या करेक्ट हो जाएगा, बी, जलकुंभी को कहा जाता है बंगाल का आतंक। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें कौन ठहरे हुए पानी में उगकर ऑक्सीजन खींच लेता है? तो जो स्टेगनेंट वाटर होता है, जो रुका हुआ पानी होता है, जैसे नदी तालाब देखेंगे कहीं कहीं आपको ये बहता हुआ पानी दिखेगा, बट कहीं कहीं क्या होता है ये सभी पानी जो हैं ये रुके रहते हैं।
तो इनमें कौन ठहरे हुए पानी में उगकर ऑक्सीजन खींच लेता है तो वो जलकुंभी होता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाता है। ये जलकुंभी जो होती है ऑक्सीजन ले लेती है नदी तालाब से और उसमें जो फिश मछलियाँ रहती हैं और जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं वो ऑक्सीजन की वजह से क्या कर जाते हैं, डेथ कर जाती है उनकी। तो ये जलकुंभी काफ़ी ख़तरनाक होता है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, जब नर और मादा गैमीट में युग्मनज होता है तब यह कहलाता है। जब नर मेल और फीमेल दोनों में गैमीट में युग्मनज होता है तब क्या कहलाता है, अलैंगिक जनन या लैंगिक या वर्धिकायिक या मुकुलन कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट हो जाएगा, लैंगिक जनन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, मध चक्र स्ट्रस साइकिल पूछ रहा है, स्ट्रस साइकिल पाई जाती है। तो पहले तो स्ट्रस साइकिल ये आप तो तीन एकदम याद कर लीजिए, काऊ याद कर लीजिए, फिर भैंस भी याद कर सकते हैं और डॉग भी याद कर सकते हैं। तो ये तो दोनों होना चाहिए। अगर मेंस्ट्रुअल साइकिल पूछता तो वो एप्स और ह्यूमन होता है। क्या होता है, A P S apes and humans होता है। क्या, मेंस्ट्रुअल साइकिल। बट यहाँ पे क्या पूछ रहा है, स्ट्रस साइकिल। तो गाय, भेड़, कुत्ता तीनों सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे गए हैं और पूछे के चांस भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, उच्च श्रेणी के पौधों में निषेचन होता है। अब ये कह रहा है उच्च श्रेणी जो हायर, हायर हायर प्लांट होते हैं उसमें फर्टिलाइजेशन कैसा होता है। तो ये पूछ रहा है फर्टी F E R T I L I Z A T I O N, fertilization जो होता है वो कैसा होता है, बाह्य के द्वारा होता है, बाह्य मीन्स एक्सटर्नल या इंटरनल या जल के द्वारा या हवा के द्वारा। तो ये देखिए बी आंतरिक होता है, इंटरनल होता है हायर प्लांट में। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा गया है। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, लाइक वीडियो को करते रहें। क्या करना है, लाइक करिए और चैनल को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए। सब्सक्राइब नंबर इंक्रीज डेली कराइए आप लोग, तो तब मज़ा आएगा। ये समझिए कि अच्छे से चैनल ग्रो होगा तो फिर मज़ा आएगा। तो आप लोग वीडियो को लाइक करें और अगर चैनल पे पहली बार आप वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए ये आपको एक कॉन्सेप्ट बता देते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल। ये एक बार पूछा था कि मेंस्ट्रुअल साइकिल कितने दिन की होती है, तो 28 डेज की होती है। किसमें, ह्यूमंस और एप्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है। अब ये देखिए मेंस्ट्रुअल साइकिल और ये oestrus cycle. The endometrium shed expel through the blood, blood के थ्रू इंडोमेट्रियम की जो यूट्रस में इंडोमेट्रियम वॉल होती है, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, जो ये इंडोमेट्रियम जो ब्लीडिंग होती है वन टू सिक्स डेज तक होती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया। तो ये क्या होती है, उसमें ब्लीडिंग होती है, जब ब्लड आता है तो इंडोमेट्रियम इसमें टूट टूट के निकलती है। The endometrium shed absorb by the wall of the uterus. यहाँ पे ईस्ट्रस साइकिल में ब्लीडिंग जब होती है तो ये बाहर नहीं निकलती है, वहीं पे एब्जॉर्ब कर ली जाती है उसी के द्वारा, एंडोमेट्रियम लेयर के द्वारा। जो यूट्रस की लेयर है एंडोमेट्रियम सेल टूटती है और यूट्रस की वाल के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है। तो इसका चलिए ये आप एग्जाम्पल भी देख सकते हैं। ईस्ट्रस साइकिल का एग्जाम्पल काउ, डॉग और इसमें ह्यूमंस एंड एप्स। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया कि मेंस्ट्रुअल साइकिल किस में चलती है, तो ह्यूमंस और एप्स आपको एकदम रटा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बल्ब का उदाहरण है। अब ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप ऐसे प्याज देखे होंगे, प्याज के कैसे होता है, प्याज आप ऐसे बना सकते हैं। ये प्याज है, प्याज कैसे आपको दिखता है, प्याज बल्ब, बल्ब की तरह ही आपको दिखता है, बल्ब की तरह। तो बल्ब का उदाहरण क्या होता है, अदरक नहीं, दूब घास नहीं, प्याज, आलू। आलू तो नहीं दिखेगा, आलू तो बल्ब की तरह नहीं होता बट प्याज होता है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, स्तनधारियों में फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है। अब ये निषेचन की बात कर रहा है, फर्टिलाइजेशन की बात कर रहा है कि स्तनधारियों में फर्टिलाइजेशन जो होता है ये कहाँ पे होता है। तो फर्टिलाइजेशन जो होता है काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, ये, ये होता है किसमें, अंडाशय में, उसी भाग या गर्भाशय, फैलोपियन ट्यूब में। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। एक बार तो ऐसे पूछा था, नाम दे के पूछा था कि जब ये फैलोपियन ट्यूब की क्या नाम होती हैं, जैसे एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन होता है, एक एम्पुलरी जंक्शन होता है, एक इस्थमस जंक्शन होता है। तो एक बार ये डायरेक्ट नाम दिया था A M P U L A R Y, ampullary isthmic junction. पहले एम्पुलरी होगा फिर इस्थमा, इस्थमक जंक्शन होगा। ये क्वेश्चन पूछा गया है, E T H U M S, isthmic junction. तो इस क्वेश्चन को डायरेक्ट आप टिक करिए, फैलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइजेशन होगा, उसके बाद यूटरस में मूव करता है धीरे धीरे। प्राकृतिक अनिषेक जनन पार्थिनोजेनेसिस पाया जाता है। तो अनिषेक जनन क्या होती है, अनिषेक जनन ये होती है, मान लीजिए ये, ये क्या है, ये है मेल है, ये फीमेल है और ये मेल है, दोनों मेल फीमेल विदाउट फर्टिलाइजेशन, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन ना हो, F E R T I L I Z A T I O N, fertilization ना हो, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन ना हो और क्या बन जाए, जाइगोट बन जाए, तो उसी को कहते हैं विदाउट फर्टिलाइजेशन के जब जाइगोट बनता है तो उसको पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। अब पार्थिनोजेनेसिस कह रहा है किस में पाया जाता है, मक्खी में, मधुमक्खी में, मच्छर में, तो किस में पाया जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, मधुमक्खी में। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी इसको हम एक्सप्लेन भी देखते हैं आगे। दी, दी निषेचन, मतलब ये क्वेश्चन कह रहा है दी निषेचन डबल फर्टिलाइजेशन का परिणाम होता है, बीज पत्र बनना, बीजांडकाय बनना, भ्रूणपोष या भ्रूण। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, भ्रूणपोष। अगर डबल फर्टिलाइजेशन होता है तो भ्रूणपोष बनता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए पार्थिनोजेनेसिस, जो ये क्वेश्चन आप लोग देखे थे पार्थिनोजेनेसिस, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसका थोड़ा कॉन्सेप्ट भी देख लेते हैं। पार्थिनोजेनेसिस, पार्थिनोजेनेसिस मीन्स क्या होता है, पार्थिनोजेनेसिस ही रिप्रोडक्टिव स्टेट।
स्ट्रेटजी होती है दैट इन्वॉल्व, जिसमें इन्वॉल्व होते हैं डेवलपमेंट ऑफ फीमेल, फीमेल का डेवलपमेंट होता है, कभी-कभी मेल का डेवलपमेंट भी कर सकते हैं, बट अधिकतर डेवलपमेंट ऑफ फीमेल का डेवलपमेंट होता है। फीमेल गैमीट का डेवलपमेंट होना ही पार्थिनोजेनेसिस कहलाता है। गैमीट को सेक्स सेल कहते हैं। विदाउट फर्टिलाइजेशन, यही लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। विदाउट फर्टिलाइजेशन, विदाउट मीन्स बिना फर्टिलाइजेशन के फीमेल गैमीट का बनना क्या कहलाता है, पार्थिनोजेनेसिस कहलाता है। वैसे तो बगैर फर्टिलाइजेशन के ये फीमेल गैमीट नहीं बनता है, बट अगर ये बन जाता है विदाउट फर्टिलाइजेशन के तो उसी को तो पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। ये देखिए, it occurs commonly among lower plant, ये किस में होता है पार्थिनोजेनेसिस? लोअर प्लांट में होगा, lower plant and invertebrate animal में। अब इनवर्टिब्रे लोअर प्लांट में होगा पार्थिनोजेनेसिस और इनवर्टिब्रेट एनिमल में, जैसे इनवर्टिब्रेट एनिमल में कौन-कौन, आप ये एग्जाम्पल रटा होना चाहिए, रोटिफर्स में, एफिड्स में, एंट्स मीन्स और वास्प एंड बीस में, इतने में पार्थिनोजेनेसिस होता है, बिना फर्टिलाइजेशन के फीमेल गैमीट बन जाते हैं। तो ये एग्जाम्पल रटा होना चाहिए। And rarely among the higher vertebrate में, और कभी-कभी हायर वर्टिब्रेट में भी होता है पार्थिनोजेनेसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीज, बीजाणुओं द्वारा जनन करने वाले पौधे जैसे मार्स हो गया, फर्न हो गया, सामान्यतः किस समूह में रखे जाते हैं? तो ये देखिए, ये बीजाणु द्वारा आप मान लीजिए जैसे मार्स हो गया, मांस हो गया, फर्न हो गया, ये सब फूल नहीं देते। क्या नहीं देते? फ्लावर नहीं देते, F L O W E R. अगर ये सब फ्लावर नहीं देते तो उसको क्रिप्टोगैम्स कहते हैं, क्रिप्टोगैम्स, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब इसको क्यों कहते हैं क्रिप्टोगैम्स, मांस को, फर्न को, इसलिए क्योंकि ये फ्लावर नहीं देते, इसीलिए क्रिप्टोगैम्स कहते हैं। तो ये एकदम रटा होना चाहिए, क्वेश्चन काफ़ी बार ऐसे डायरेक्ट पूछ लेता है, वो ये क्वेश्चन में ऐसे देता है कि वो इसमें वो वर्ड बताइए जिसमें फ्लावर नहीं देते, उस वर्ड को क्या कहते हैं, तो फ्लावर नहीं देने वाले को क्रिप्टोगैम्स कहते हैं। डायरेक्ट सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये परिवर्तन जो लार्वा को वो वयस्क में, वयस्क में परिवर्तित कर देते हैं, वयस्क मीन्स में एडल्ट में, तो लार्वा से एडल्ट में बनने को कायांतरण कहते हैं। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कौन सा, नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हम लोग डबल फर्टिलाइजेशन की बात अभी ऊपर हुई थी कि डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, तो काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। Double fertilization is complex process होती है where out of two sperm cell two sperm cell fuse करता है, वन फ्यूज विथ एक सेल, एक तो एक सेल के पास जाएगा एंड अदर स्पर्म जो होता है वो टू पोलर न्यूक्लियाई को फ्यूज करता है। तब डिप्लॉयड, वो जो टू पोलर न्यूक्लियाई को करेगा और डिप्लॉयड बना लेगा जाइगोट, और एक मिलके ट्रिप्लॉयड बना लेगा, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बन जाती है और जाइगोट बिकम एन एम्ब्रियो, और बाद में जाइगोट बनता है, फिर बाद में एम्ब्रियो हो जाता है, आफ्टर न्यूमरस सेल डिवीजन होने लगती है।
एक बार क्वेश्चन ये पूछा था कि डबल फर्टिलाइजेशन में कितने न्यूक्लियस इन्वॉल्व होते हैं, कितने न्यूक्लियस मिलकर डबल फर्टिलाइजेशन करते हैं, तो पाँच न्यूक्लियस। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया कि फाइव न्यूक्लियाई इन्वॉल्व होते हैं डबल फर्टिलाइजेशन में, तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, भ्रूणपोष में कितने क्रोमोजोम्स होते हैं? अब ये क्वेश्चन कह रहा है भ्रूणपोष में कितने क्रोमोजोम्स होते हैं, तो ये देखिए N two N three N A और बी दोनों, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। एम्ब्रियो में three N, option number third C option correct हो जाएगा। भ्रूणपोष क्या होते हैं? थ्री एन ट्रिप्लॉइड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तब यह क्या कहलाता है? जब संतति की उत्पत्ति एकल जनक द्वारा होती है तो उसको क्या कहते हैं? बी ऑप्शन अलैंगिक जनन कहते हैं, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन कर भ्रूणपोष बनाता है? अब ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनमें से कौन नर युग्मक से संयोजन करके भ्रूणपोष बनाता है? अनिषेचित अंड, सहायक कोशिका, एंटीपोडल्स या द्वितीयक केंद्रक। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, द्वितीयक केंद्रक ही मिलके भ्रूणपोष बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, स्तनधारी के शुक्राणुओं के मध्य भाग में क्या पाया जाता है? तो स्तनधारी के शुक्राणु मतलब स्पर्म में क्या पाया जाएगा? तो स्पर्म की बात कर रहा है, अगर ये बीच की बात कर रहा है, मिडिल की बात कर रहा है, मध्य की बात कर रहा है, तो ऐसे मध्य, आप मध्य लिखा है मिडिल, ऐसे आप याद कर सकते हैं, M I double D L E middle, ये एम पकड़ लीजिए, यहाँ से माइटोकॉन्ड्रिया लिख लीजिए, M I T O C H O N D R I A mitochondria पाया जाता है। तभी तो स्पर्म को क्या है, यही तो माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन क्या होता है, energy, energy store, energy provide करता है। तो एनर्जी अगर स्पर्म को नहीं मिलेगा तो कैसे वो मूवमेंट करेगा? अगर एनर्जी नहीं मिलेगा, मान लीजिए स्पर्म है, अगर स्पर्म को एनर्जी नहीं मिलेगा तो मूवमेंट करके फैलोपियन ट्यूब से कैसे यूट्रस में जाएगा? तो माइटोकॉन्ड्रिया ही एनर्जी प्रोवाइड करती है और ये मूव करके फैलोपियन ट्यूब से आपके जाती है यूट्रस में। तो माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ होता है? ये होता है मध्य में, शुक्राणु के कहाँ पे? बीच में, मध्य में। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आप लोग डायरेक्ट ये करेक्ट करिए, क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा भी गया है। चमगादड़ द्वारा परागण, अगर चमगादड़ जो होता है वो पॉलिनेशन हो तो क्या कहलाता है? चमगादड़ द्वारा परागण कहलाता है आर्नोथोफिली। आर्निथोफिली मीन्स होता है जब बर्ड के द्वारा होगा, एंटोमोफिली जब इंसेक्ट के द्वारा होगा, ये लिख लीजिए, इंसेक्ट के द्वारा जब पॉलिनेशन होता है तो एंटोमोफिली कहते हैं, और जब आर्निथोफिली जब बर्ड के द्वारा होता है, और जब हाइड्रोफिली क्या होती है, जब हाइड्रो मीन्स वाटर के द्वारा होगा, और क्रिप्टेरोफिली, यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चमगादड़ के द्वारा परागण को क्या कहलाते हैं? क्रिप्टेरोफिली, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, जनक समान जीव प्राप्त हो सकता है। अब यह क्वेश्चन कह रहा है जनक समान जीव प्राप्त हो सकता है बीज से, युग्मन से या युग्मकों से या विखंडन से। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। जनक मतलब कह रहा है कि अपने पूर्वज कितना एकदम सेम हो, जनक समान जीव प्राप्त हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, विखंडन से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, द्विखंडन किसमें पाया जाता है? अब ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है कि द्विखंडन किसमें पाया जाएगा, अमीबा, पैरामीशियम, जलकुंभी या अमीबा तथा पैरामीशियम में। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, द्विखंडन किसमें पाया जाता है, अमीबा तथा पैरामीशियम दोनों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बडिंग द्वारा जनन किसमें होता है? तो बडिंग ईस्ट, ऐसे आप लोग डायरेक्ट एकदम रटा होना चाहिए। बडिंग मुकुलन उसी को कहते हैं, मुकुलन द्वारा जनन किसमें होता है, ईस्ट में। तो ऑप्शन नंबर डायरेक्ट फर्स्ट को करेक्ट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोनिडिया का निर्माण किसमें होता है? तो कोनिडिया पेनिसिलियम को ही कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डायरेक्ट फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। कोनिडिया का निर्माण स्पाइरोगाइरा, कारा, फर्न इसमें नहीं होता, पेनिसिलियम फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुनरुद्भवन की क्रिया निम्नलिखित में किसमें होती है? तो पुनरुद्भवन की क्रिया किसमें होती है? स्पंज में होती है। तो ऑप्शन नंबर पुनरुद्भवन की मतलब पुनः वो दोबारा अपने बॉडी को बना लेती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, जलकुंभी पैंसठ हज़ार से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न कर सकता है? तो जलकुंभी जो होता है पैंसठ हज़ार से अधिक पौधे वो आठ माह में अपने आप को ग्रो कर जाएगा। नंबर नंबर की बात कर रहा है, जलकुंभी पैंसठ हज़ार से अधिक पौधे कितने माह में उत्पन्न कर सकता है? तो आठ माह में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। इनमें कौन केवल एक बार अपने जीवन काल में पुष्प पैदा करता है? काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पूरी अपनी लाइफ स्पान में जितने साल वो जिंदा रहता है एक ही बार वो क्या देता है, फ्लावर देता है। तो फ्लावर एक ही बार जीवन काल में कौन देता है? तो वो होता है बम्बू होता है। बम्बू मीन्स बांस होता है। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो बांस आप लोग जरूर लगाइएगा। और एक बार तो नील कुरंजी पूछ लिया गया था, N I L Neel K R U N J G I, नील कुरंजी एक पौधा होता है, वो बारह साल में एक बार, बारह ईयर में एक बार पौधा फ्लावर देता है। तो वो बारह ईयर काफ़ी बार वो भी पूछा गया है। और अपने पूरे लाइफ स्पान में अगर एक बार की बात करेंगे तो बांस फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऋतुस्राव चक्र किसमें होता है? तो ऋतुस्राव चक्र जो होता है ये सभी में होगा, मनुष्य में, ह्यूमंस में तो होगा ही। जो ईस्टर ये मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात कर रहा है, बंदर में, एप्स में, एप्स में तो होगा ही और चिंपैंजी में तो होगा ही। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, द्विलिंगी प्राणियों के उदाहरण हैं। अब ये द्विलिंगी पूछ रहा है, हर्माफ्रोडाइट की बात कर रहा है, मोनोसियस की बात कर रहा है। स्पंज में, टेपवर्म और जोंक, इनमें सभी में ये सभी क्या होते हैं, द्विलिंगी प्राणी के एग्जाम्पल हैं। तो आप ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आप लोग वीडियो को ज़रूर लाइक करें और वीडियो को शेयर अपने दोस्तों में ज़रूर करें। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और आप ही लोग के हेल्पफुल के लिए चैनल को क्रिएट किया गया है, तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सपोर्ट ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 29, मनुष्य के युग्मकों गैमीट में गुणसूत्रों की संख्या होती है। तो मनुष्य के गैमीट में गुणसूत्रों की संख्या जो होती है वो 46 होती है। अगर पेयर में पूछती, पे, पेयर जोड़े में अगर पूछती तो ट्वेंटी थर्ड पेयर हो जाता है, बट यहाँ पे पूछ रहा है गैमीट में गुणसूत्रों की संख्या डायरेक्ट पूछ रहा है तो आप 46 लगाएंगे। ये क्वेश्चन काफ़ी क्या हो जाता है, टिपिकल हो जाता है। 23 भी ऑप्शन में हम लोग लगा देते हैं जो कि गलत हो जाता है। जब पेयर में जोड़े में पूछेगा तब 23 लगेगा। यहाँ तो कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है, मनुष्य के युग्मकों में गुणसूत्रों की संख्या पूछ रहा है, ना कि जोड़े की बात कर रहा है, पेयर की बात तो कर ही नहीं रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें कौन अंड प्रजक मतलब ओविपेरस प्राणी है? अंड प्रजक का मतलब कौन जो होता है वो यग देता है, उसको ओविपेरस कहते हैं, जो सिर्फ अंडे देता है, मतलब बच्चे तो देता नहीं है, चाइल्ड देगा नहीं, बेबी देगा नहीं, तो ये ओविपेरस, ओवी मतलब अंडा, ऐसे आप लोग याद कर सकते हैं ना, ओवी अंडा, ऐसे याद कर लीजिए। जो अंडा देता है उसको ओविपेरस कहते हैं। अब मुर्गी देता, सांप देता, मगरमच्छ, तो ये तीनों देते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। मुर्गी, सांप, मगरमच्छ तीनों क्या होते हैं, ओविपेरस होते हैं, जो अंडा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब निषेचन जीव के शरीर के बाहर होता है तब उसे क्या कहते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और काफ़ी सिंपल क्वेश्चन, एकदम सिंपल क्वेश्चन। जब निषेचन जो फर्टिलाइजेशन होता है, F E R T I L I Z A T I O N, fertilization जब शरीर के बाहर होता है तब उसको क्या कहते हैं, बाह्य निषेचन, मतलब external fertilization, E X T E R N A L, external fertilization कहते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन ही इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। Question number thirty two, question number thirty two भी इम्पॉर्टेंट है। निम्नलिखित में कौन सी विधि अलैंगिक प्रजनन की नहीं है? अलैंगिक प्रजनन means asexual reproduction, A S E X U A L, asexual reproduction की बात कर रहा है। तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन की कौन सी इसमें मैकेनिज्म नहीं है? तो वो मुकुलन तो होता है, लेयरिंग भी, बोना भी, बट दाब लगाना नहीं होता असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो ये N C E R T twelfth का चैप्टर नंबर फर्स्ट ही है। तो चैप्टर नंबर फर्स्ट से लगभग हम लोग चालीस क्वेश्चन कर लेंगे इस वीडियो में। फिर उसके बाद chapter number second, third, fourth, ऐसे पूरी सेकेंड NCERT ट्वेल्थ वाली बायोलॉजी की NCERT जो है वो ख़त्म करेंगे। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितने भी स्टूडेंट नर्सिंग Paramedical, नर्सिंग हो गया, Paramedical और फार्मेसी की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट में, अगर कॉलेज में उनका एडमिशन लेना है 2021 पे, तो मेरे चैनल पे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों के ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव भी करा रहे हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, थ्योरी भी और कॉन्सेप्ट, ट्रिक सभी के माध्यम से करा रहे हैं। तो आप लोग प्लीज़ चैनल पे एक बार ज़रूर जाएं। चैनल का नेम क्या है, S E A T seat I N seat in, ये डालिए seat in N double E T seat in NEET channel पूरा जैसे आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तुरंत मेरे चैनल का लोगो आ जाएगा। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें, ताकि आप लोग 2021 में जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं यूपी में, जैसे बी एच यू हो गया, K G M U Lucknow, G S B M Kanpur, C P net Saifai Etawah हो गया और बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी झांसी में, यहाँ सभी कहीं पे भी Bsc Nursing, Paramedical, Pharmacy या NEET के आप entrance exam देने जा रहे हैं तो सभी वीडियो ज़रूर देख के जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33 देख लीजिए, युग्मक स्थानांतरण हो सकता है। तो युग्मक का स्थानांतरण जो होता है वो किसके द्वारा होता है, तभी तो पॉलिनेशन होता है। युग्मक क्या होता है, जाइगोट, वो जल के द्वारा भी हो सकता है, वायु के द्वारा भी हो सकता है और हवा के द्वारा। तो इनमें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सजीव प्रजनक नहीं है? तो मुर्गी, गाय, बकरी, मनुष्य, कौन इसमें सजीव प्रजनक नहीं होता? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, मुर्गी जो होता है वो सजीव प्रजनक नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में किसमें बाह्य निषेचन, निषेचन होता है? अब एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की बात कर रहा है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बाहरी फर्टिलाइजेशन किसमें होता है? External fertilization F E R T I L I Z T I N fertilization मेढक में, हिरण में, हिरण, मनुष्य और घोंघा, इसमें तीनों में तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। जो फ्रॉग होता है, मेढक जो होता है, इसमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, क्योंकि ये वाटर में रहता है तो वाटर में ही ये बाहर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। इनमें किसमें जल के माध्यम से निषेचन होता है? अब ये देखिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं कि वाटर के थ्रू फर्टिलाइजेशन किसमें होता है, शैवाल में या ब्रायोफाइट्स या टेरिडोफाइट। तो जितने भी लोअर, अ, प्लांट हैं सभी में वाटर के थ्रू फर्टिलाइजेशन होता है। तो शैवाल भी करेक्ट है, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट, और डी ऑप्शन तो दे ही रहा है, इन सभी का एक्स्ट्रा वाटर के द्वारा होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट करेंगे इसमें? ऑप्शन नंबर डी, इन सभी का में क्या होगा, जल के माध्यम से निषेचन होता है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 37, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बार बार ये ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो आप 37 क्वेश्चन एकदम अच्छे से देखिए। निम्न में कौन उभयलिंगी पादप नहीं है? तो उभयलिंगी का मतलब पूछ रहा है बाइसेक्सुअल कौन सा इसमें नहीं है, bi S E X U L, जिसमें मेल हो गया, मेल हो गया और फीमेल, मेल एंड फीमेल दोनों एक ही में होते हैं, वो बाइसेक्सुअल कहलाते हैं। तो इसमें तो कह रहा उभयलिंगी पादप नहीं है, तो सरसों, मक्का और गुड़हल ये तीनों बाइसेक्सुअल हैं, बट ये यूनिसेक्सुअल इसमें पपीता ही है, पपाया जिसको कहते हैं इंग्लिश में। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, पपाया उभयलिंगी पादप नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेव में वर्षा वर्षी प्रजनन होता है, तो अगेव में वर्षी प्रजनन जो होता है वो बुलबिल द्वारा होता है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। जैसे अगेव देखिए तुरंत आप बुलबिल याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हम लोग ये देख लेते हैं, जैसे ये क्वेश्चन जो था ना, ये वाला, ये उभयलिंगी पादप वाला, तो यही एकदम इसका कॉन्सेप्ट भी देख लीजिए, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। प्लांट, ऐसे प्लांट दैट है बोथ, जिसमें female and male sex sex organ दोनों प्रेजेंट होते हैं, सेक्स आर्गन फ्लावर्स में, उसको मोनोसियस कहते हैं। यहाँ लिख लीजिए मोनोसियस या पूछ सकता है या बाइसेक्सुअल पूछ सकता है, bi S E X U A L bisexual, या फिर hermaphrodite, H E R M A herma P H R O D I T, ये सभी एक ही वर्ड हैं। हर्माफ्रोडाइट बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल हो गया, मोनोसियस और हर्माफ्रोडाइट। तो इसमें कौन सा आप मोनोसियस समझ गए होंगे, जिसमें मेल और फीमेल सेक्स आर्गन प्रेजेंट होते हैं, मेल या सेक्स फ्लावर या फ्लावर या सेक्स आर्गन प्रेजेंट हो उसको मोनोसियस कहते हैं। और यूनिसेक्सुअल प्लांट वो प्लांट कहलाते हैं। यूनिसेक्सुअल प्लांट कभी-कभी देता है ऑप्शन में, कभी-कभी डायोसियस, तो ये दोनों एक ही की बात कर रहा है, यूनिसेक्सुअल दे या डायोसियस दे। तो plant which do not have the female and male flower on the one plant, एक ही प्लांट पे फीमेल एंड मेल फ्लावर जिसमें नहीं होते हैं वही कहलाते हैं डायोसियस या यूनिसेक्सुअल प्लांट। जैसे एग्जांपल आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, एग्जांपल इसके डेट पाम दे रहा है, पपाया दे रहा है, मार्केंसिया दे रहा है। ये तीनों प्लांट जो होते हैं डायोसियस होते हैं। ये देखिए इसका एग्जाम्पल भी आप लोग देख सकते हैं। ये मोनोसियस का एग्जाम्पल है जिसमें मेल और फीमेल एक ही प्लांट पे होते हैं, मेल और फीमेल फ्लावर, और जिसमें ओनली या उसमें मेल और फीमेल एक ही प्लांट पे नहीं होंगे, तो ये डायोसियस की बात कर रहा है, यूनिसेक्सुअल की बात कर रहा है। तो प्लांट की बात करेगा, पपाया को क्या कह रहे हैं, करेका पपाया कहते हैं, साइंटिफिक नेम। डेट पाल्म हो गया, फोनिक्स डिक्टिलीफेरा हो गया, डेट पाल्म का नाम है। तो ये प्लांट क्या है, डायोसियस है, यूनिसेक्सुअल प्लांट है। और ये जो मोनोसियस प्लांट हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों एक ही पे होते हैं, वो कार्न हो गया, उसको साइंटिफिक नेम जीमेज कहते हैं, और कुकुरबिट्स जिसको कुकुमिस सटाइवस कहते हैं साइंटिफिक नेम। तो ये दो एग्जाम्पल इसमें दिए गए हैं, दो एग्जाम्पल इसमें। और मोन आप क्या बात करेंगे, अगर एनिमल की बात करेंगे मोनोसियस जिसमें मेल और फीमेल एक ही पे होते हैं और तो उसको मोनोसियस कहते हैं, तो उस हर्माफ्रोडाइट, ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मोनोसियस और हर्माफ्रोडाइट ये दोनों एक ही चीज़ है, या मोनोसियस दिए या हर्माफ्रोडाइट दे या बाइसेक्सुअल दे, तीनों एक ही है। तो इसका एग्जाम्पल होता है अर्थवार्म जिसमें मेल और फीमेल एक ही पे पाया जाएगा, स्लग्स हो गया और प्लेनेरिया। तो ये तीनों एग्जाम्पल नोट डाउन कर सकते हैं। डायसियस एनिमल्स मैमल्स होते हैं, इंसेक्ट और बर्ड।
तो ये आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा जंतु उभयलिंगी नहीं है? अब बाइसेक्सुअल कौन इसमें से नहीं है? तो ये देखिए, ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। जोंक तो उभयलिंगी होता है, केंचुआ भी, फीता क्रीम बट डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। घरेलू मक्खी जो होती है यूनिसेक्सुअल होती है, तो वो उभयलिंगी नहीं होती है, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, काफ़ी बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि शरीर के बाहर होने वाले फर्टिलाइजेशन निषेचन को क्या कहते हैं? इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहते हैं कि इन वीवो फर्टिलाइजेशन? तो इन वीवो फर्टिलाइजेशन कब कहेंगे? जब बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन फैलोपियन ट्यूब में होगा, इंटरनल फर्टिलाइजेशन उसको कहेंगे। और जब इन विट्रो, इन विट्रो ऐसे याद कर लीजिए, I N I N in B I T R O, vitro ऐसे भी आपको लगता है विट्रो गड़बड़ मतलब बाहरी होगा, तो इन अगर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा, बाहर होगा, तो इन विट्रो आप लोग लगाइए। और वीवो मीन्स अंदर, आप लोग ऐसे याद कर लीजिएगा, विट्रो, विट्रो लगता नहीं है कि बाहर की बात कर रहे हैं, तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन इस ऑप्शन, इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर हम लोग ट्वेल्थ NCERT का बायोलॉजी का नेक्स्ट चैप्टर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पूरी कंप्लीट क्वेश्चन करेंगे। तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you.